अपना ऐसा मौसम आ गया है जब जीभ हमारी ठंडा ठंडा कुछ खाने को मांगने लगी है। तो कल मेरी जीभ बड़ा ठंडा ठंडा खाने को मांग रही थी, तो मैंने बनाया ये Custard malai. I hope आप सभी को बेहद पसंद आएगी ये ठंडी ठंडी Custard malai. तो अगर वीडियो अच्छा लगे आप सभी को तो वीडियो को लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करना। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कितना ज़्यादा मस्त मस्त ये बना हुआ है। अच्छा, जब इस तरीके की हम लोग मिठाई बनाते हैं ना तो इसमें मेहनत बहुत कम लगती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा मज़े का ये मीठा बन करके तैयार हुआ है। तो चलो शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें लेनी है कढ़ाई और इस कढ़ाई में डाल देंगे हम दूध। तो लगभग 1 ग्लास मैंने दूध लिया है जो कि 250 ml के करीब दूध होगा। और इस दूध को ना हम अच्छी तरीके से गर्म होने देंगे। खैर यहाँ पर आपको दूध बता दूँ कि कोई सा भी आप जो दूध है ना वो ले सकते हो, जो भी आपके घर में आता हो, गाय का, भैंस का, डेयरी वाला, जो भी आपको मिल जाए, मतलब बेसिकली आप दूध ले सकते हो। और सिर्फ इतना ही दूध इसके लिए इनफ रहेगा और लगभग 5 से 6 लोग इस डिज़र्ट को आराम से खा सकते हैं। तो अब हमें क्या करना, चीनी डाल देना, लगभग 1.5 चम्मच के करीब चीनी डालना है। और यहाँ पर जो चीनी है ना उसकी क्वांटिटी बहुत ही कम रखनी है आपको, क्योंकि <laughs> दूध ही 1 ग्लास है। तो यहाँ पर सिर्फ 1.5 चम्मच या 1 चम्मच आप चीनी का रखिए। और अब देखिए इसे साइड से भी अच्छे से छुड़ा लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, क्योंकि आज हम इसे कस्टर्ड से बना रहे हैं तो पहले कस्टर्ड तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर 1 टेबल स्पून मैंने कस्टर्ड पाउडर लिया है और इसमें हम डाल देंगे 1/4 कप जो है ये पानी। तो इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप पानी, दूध कुछ भी यूज़ कर सकते हो। और ये इस तरीके का घोल बना लेने से क्या होता है ना कि कस्टर्ड में कभी भी लम्स नहीं पड़ते हैं जब आप बनाते हो। और मुझे ना पर्सनली कस्टर्ड का फ्लेवर काफ़ी अच्छा लगता है। मतलब एक तो फ्रूट कस्टर्ड होता है और एक प्लेन कस्टर्ड होता है, एक ड्राई फ्रूट कस्टर्ड होता है, लेकिन आज जो ये है ना ये मलाई कस्टर्ड है। तो देखो इस तरीके से देख, जब आपके दूध में से उबाल आ जाए, बिल्कुल ऊपर तक आ जाए, बस नीचे मत गिरने देना, ऊपर तक आ जाए, तब गैस के फ्लेम को धीमा कर लेना और इसे नीचे तक आने के लिए इंतज़ार करना। तो जैसे ही दूध एक बार ऊपर आए फिर नीचे आ जाए, फिर क्या करना कि ये जो कस्टर्ड का घोल बनाया ना इसे डाल देना, सारा का सारा इसमें डाल देना। और इसके बाद फटाफट से स्पैचुला से इसे चलाना है, क्योंकि हो सकता है अगर नहीं चलाओगे आप तो लम्स बन जाएंगे। तो इसे फटाफट से चलाना है और इसे अब गाढ़ा होने के लिए हमें छोड़ना है। तो मतलब छोड़ने का मतलब ये नहीं है कि इसको गैस पे चढ़ा करके चले जाओ, फ़ोन वोन चलाओ, मस्ती मज़े करो, ऐसा नहीं करना। छोड़ना मतलब 1-2 मिनट के लिए आप इसे, मतलब 30 सेकेंड या 40 सेकेंड के लिए आप इसे ऐसे पकाते रहिए, थोड़ा थोड़ा बीच बीच में चलाते रहिए।
और अब आप देख सकते हैं जैसे ही आप कस्टर्ड डालेंगे ना तो ये जो दूध है ना ये जल्दी जल्दी से गाढ़ा जो है वो शुरू हो जाएगा होना। तो बस इसे 2 से 3 मिनट के लिए हमें पकाना है कस्टर्ड डालने के बाद। और फिर आप देखेंगे इसका खूबसूरत सा कलर आ गया है, ये अच्छे से गाढ़ा हो गया है। लेकिन अब क्योंकि हम ये जो है मलाई कस्टर्ड बना रहे हैं तो ये थोड़ा सा डिफरेंट होगा, क्योंकि हम इसमें ऐड कर देंगे अभी मलाई। तो जब बिल्कुल एकदम गाढ़ा इस स्टेट पे आ जाए ना इस तरीके से, तब इस स्टेज पे आप डालिए घर की ताज़ी मलाई, जो कि फ्रिज से मैंने निकाली थी तो काफ़ी एकदम टाइट है, मुश्किल से ये कटोरी से बाहर आई, तो मैंने इसे कप में डाला। तो 1/4 कप के करीब ये जो मलाई है तो इस तरीके से हम डाल देंगे। इससे ना कस्टर्ड में एक बहुत ही अच्छा रिच फ्लेवर आ जाएगा। अगर ये नहीं है तो आप क्या करना, अमूल की क्रीम डाल सकते हो, बट घर की मलाई मेरे ख्याल से हर घर में ही होती है, दूध से जो ऊपर जम जाती है ना तो उसको निकाल लेते हैं। तो बस इस तरह से मैंने डाल दिया है। अब इसे 1 मिनट के लिए मैं और पकाऊंगी। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे क्योंकि ये रखा रहेगा तो और ये गाढ़ा होने लगेगा। तो बस हमें जो है इस तरह से इतनी ही कंसिस्टेंसी इसकी रखनी है। अब जो है हम गैस को बंद कर देंगे, लेकिन हाँ, बंद करने के बाद भी इसे आप बीच बीच में चलाते रहिएगा, नहीं तो इसके ऊपर पपड़ी जम जाती है मलाई की। <laughs> तो बस इस तरीके से इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब देख लेते हैं रेसिपी का नेक्स्ट स्टेप क्या है। तो इसके लिए हमें चाहिए 1 कप पानी और इस पानी को हम गर्म करेंगे, साथ में हम इसमें चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर 1/3 कप मैंने चीनी डाल दिया है, 1/3 कप यानी कि आधे कप से थोड़ा सा कम हमें इसमें चीनी डालनी है। और बस इसे हम अच्छी तरीके से चलाएंगे जब तक कि हमारी जो चीनी है ना वो इसमें घुल नहीं जाती। तो यहाँ पर आज आपको इसका कोई शुगर सिरप वगैरह नहीं बनाना है। और यहाँ अगर आप सोच रहे हो कि आप जो है ब्रेड यूज़ करेंगे
और फिर उसको फ्राई करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज की ये जो रेसिपी है ना वो ब्रेड से नहीं बनेगी, फ़िक्र मत कीजिए। तो ये देखिए चीनी अच्छे से घुल गई, गैस को बंद कर देते हैं और इसे ढक के रख देना, ये ठंडा ना हो पाए।
तो देखिए इस तरीके की हमें थोड़ी सी गहरी प्लेट लेनी है, इसमें हमारा ये जो Custard malai है वो बहुत अच्छे से बनेगा। अब यहाँ पर हम ब्रेड का भाई लेंगे, यानी कि ये टोस्ट ब्रेड का भाई, और इसे हम जो है अच्छी तरीके से लगा देंगे। तो देखिए पहले मैंने 4 इस तरीके से लगाए, फिर बीच में भी 2 लगा देंगे हम। तो जिस तरीके की आपकी प्लेट थाली हो, जैसे भी आप इसे जो है रखना चाहो आप रख सकते हो। बस अच्छी तरीके से आपको नीचे जो है एक लेयर टोस्ट की लगा देनी है। तो यहाँ पर तोड़ करके भी साइड्स में मैं लगा दे रही हूँ। अच्छा, मेरा एक कन्फ्यूज़न गाइज़ आप लोग दूर करो कि बहुत जने इसे टोस्ट बोलते हैं और बहुत जने इसे रस्क बोलते हैं। पैकेट पे भी कभी-कभी टोस्टेड रस्क लिख के आता है, कभी-कभी रस्क लिख के आता है। तो क्या है मतलब इसका असली नेम क्या है, या फिर इसे हम ब्रेड का भाई कहें वही ज़्यादा अच्छा है। तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि इसको क्या कहेंगे हम लोग।
तो यहाँ पर देखिए अब हमने ये जो चीनी घोल करके रखी थी ना पका करके, इसे हम डाल देंगे। तो चारों तरफ इसे हम डालेंगे और ध्यान रखना जब ये गर्मा गर्म हो ना तभी इसे डालना, तो इसे गर्म बरकरार बनाए रखना। और इसको डालने के बाद आप चाहो तो इसे छोड़ सकते हो लगभग 8 से 10 मिनट के लिए, या फिर 5 मिनट के लिए भी छोड़ दोगे तो इतना इनफ है। बट मैं यहाँ पर बिल्कुल भी सब्र नहीं करने वाली क्योंकि मुझे मीठा खाना है। और मैंने ये जो Custard malai बनाई ना, इसको डाल दिया इसी के ऊपर। अब इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से डालना, बिल्कुल किस किनारों से भर भर के डाल देना ताकि ये हर जगह से ना एकदम मलाईदार बने। तो बस इस तरीके से इसे हमें डाल देना है। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर से मुझे बताना, और अच्छी लगी हो तो लाइक तो कर ही दो। और सभी लोग जो नए हैं इस चैनल पे, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे Maa Beti Kitchen Star. तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसी तरीके की नई नई बेहतरीन रेसिपी देखने के लिए। और अब देखिए मैंने ये टूटी फ्रूटी जो है इस तरह से कॉर्नर पे जो थोड़ा थोड़ा सा खाली दिख रहा था ना, यहाँ पे भर दी है। अच्छा, इसे भी कई लोग टूटी फ्रूटी कहते हैं और मैंने देखा है कि कई लोग गुलाब कतरी भी कहते हैं। तो खैर जो भी है ये इसे डाल देंगे। अच्छा, जिनके पास ये नहीं है वो क्या करेंगे, वो यहाँ पर ड्राई फ्रूट भर सकते हैं। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट या फिर गुलाब कतरी जो भी हो आपके पास, आप डाल देना, इसे भर देना। और इसके साथ ही साथ मैं यहाँ पर ना ये चांदी का वर्क थोड़ा सा मेरे पास था, इसे लगा रही हूँ। अच्छा, इससे क्या होता है ना, मिठाई बहुत ही ज़्यादा रॉयल और रिच दिखने लगती है। तो अगर आपके पास हो तो लगाना, आपकी भी ये जो Custard malai है ना, ये बहुत ही ज़्यादा रिच रॉयल लगने लगेगी। अब ये गुलाब की सूखी पत्तियाँ जो कि मेरे पास हमेशा हमेशा मिल जाएंगी आपको, इसे भी डाल देना अगर हो तो आपके पास। और अब क्या करेंगे, हमारे पास ये चेरीज़ हैं, इन्हें भी हम लगा देंगे। तो मतलब जितना ओवर आपकी क्रिएटिविटी हो सकती है इस मिठाई पे आप आराम से कर सकते हो Custard malai पे। और अच्छा, ये यहाँ पर ये बता दूँ कि अगर आपको गुलाब कतरी और चेरी लेना है तो और कहीं नहीं मिल रही है तो कहाँ पे आपको सटीक दुकान पे मिलेगी। तो कोई भी अगर पान की दुकान है ना, वहाँ पे आप जाना, आपको डेफिनेटली ये दो चीज़ें मिल जाएंगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी Custard malai बन करके तैयार है, कितनी ज़्यादा।